इसमें हम देखने वाले हैं उत्तराखंड के प्रसिद्ध शोध एवं औद्योगिक संस्थान के बारे में। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, राज्य का जड़ी बूटी संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये प्रश्न दोस्तों कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चमोली के गोपेश्वर में है जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नवासी में। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, 2016 में गठित उत्तराखंड भाषा एवं बोली संस्थान किस जनपद में है? ये यहाँ पर आपको बताना है। तो जनपद पूछा है तो चमोली, और चमोली के साथ दोस्तों चमोली के गौचर में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सटीक उत्तर। उत्तराखंड भाषा एवं बोली संस्थान गौचर चमोली में है और 2016 में ये बना था। अगला प्रश्न है, चमोली जनपद में स्थित संस्थान है राज्य विधि कॉलेज, तो ये गोपेश्वर में है। जड़ी बूटी शोध संस्थान ये भी गोपेश्वर में ही है। और विवेकानंद युवा केंद्र और गैर सरकारी संगठन, तो ये भी चमोली में ही है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, क्योंकि ये सभी के सभी जो हैं वो चमोली जनपद में ही स्थित है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी कहाँ स्थित है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है प्रश्न है, सीधे सीधे आपको ये प्रश्न परीक्षा में दिखाई देगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी। 2009 में दोस्तों ये बना था। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, दूधातोली लोक विका-, विकास संस्थान के संस्थापक कौन है? ये यहाँ पर आपको बताना है। जबरदस्त प्रश्न है, दूधातोली लोक विकास संस्थान के संस्थापक कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Sachidanand Bharti. बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, दूधातोली लोक विकास संस्थान के संस्थापक कौन है? ये हैं सच्चिदानंद भारती। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, उच्च स्तरीय पौध शोध संस्थान कहाँ स्थित है? ये यहाँ पर आपको बताना है। उच्च स्तरीय पौध शोध संस्थान ये हो जाएगा श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, प्राविधिक, प्राविधिक शिक्षा निदेशालय स्थित है। तो ये यहाँ पर आपको बताना है, गुप्तकाशी में है, ऋषिकेश में है, कोटद्वार या फिर श्रीनगर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए, प्राविधिक शिक्षा निदेशालय ये श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में है। ऑप्शन नंबर ए होगा इसका सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, हिमालय पुरातत्व एवं नरवंशीय संग्रहालय की स्थापना कब की गई? तो ये यहाँ पर आपको बताना है, जबरदस्त प्रश्न है। तो 1980 में की गई थी, याद रखिएगा, हिमालय पुरातत्व एवं नरवंशीय संग्रहालय की स्थापना, तो ये भी श्रीनगर में ही है। अगला प्रश्न है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है, ये यहाँ पर आपको बताना है। National institute of technology NIT, इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A Srinagar Pauri Garhwal में है NIT, national institute of technology. अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा जबरदस्त प्रश्न है, high altitude plant physiology research centre किस जनपद में स्थित है, ये यहाँ पर आपको बताना है। तो ये श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में है, ये आपको याद रखना है। High altitude plant physiology research centre, तो ये आपको देखने को मिलेगा श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भारतीय सैन्य अकादमी किस जनपद में है, तो ये सभी को पता है। भारतीय सैन्य अकादमी दोस्तों ये कहाँ स्थित है, आईएमए, तो ये हो जाएगा देहरादून में है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है आईएमए से ही संबंधित है, बाकी आईएमए से संबंधित यहाँ पर लगातार प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। भारतीय सैन्य अकादमी की स्थापना कब की गई? बिल्कुल दोस्तों छपने वाला प्रश्न है, सीधे सीधे प्रश्न आपको परीक्षा में दिखाई देगा। भारतीय सैन्य अकादमी की स्थापना कब की गई, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1 अक्टूबर 1932 को। तो बिल्कुल आपको मुंहजबानी याद रखना है, भारतीय सैन्य अकादमी की स्थापना 1 अक्टूबर 1932 को। अगला प्रश्न है, आईएमए का औपचारिक रूप से गठन कब किया गया, ये यहाँ पर आपको बताना है। तो औपचारिक रूप से आईएमए का गठन कब किया गया, तो 10 दिसंबर 1932 को। तो ये आपको याद रखना है, 10 दिसंबर 1932 को किया गया था, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, आईएमए की स्थापना किनके द्वारा की गई, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ऑप्शन दोस्तों आपको हटाना, देखिए हेनरी रैमजे हो नहीं सकता, सर सेंटोनी मैकडोनल्ड तो ये भी नहीं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, sir Philip Chetwode Bird के द्वारा की गई थी आईएमए की स्थापना, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, निम्न में से आईएमए का आदर्श वाक्य क्या है, तो पराक्रमो विजयते, तो ये तो कुमाऊं रेजिमेंट का है, तो ये तो होगा नहीं, और यहाँ पर बद्री विशाल तो ये गढ़वाल राइफल का है, तो ये भी नहीं होगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा वीरता और विवेक। तो ये जो है आईएमए का आदर्श वाक्य है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वीरता और विवेक जो है ये आईएमए का आदर्श वाक्य है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भारतीय सैन्य अकादमी में खेतरपाल ऑडिटोरियम का निर्माण कब किया गया और आईएमए पर डाक टिकट जारी कब किया गया था, इसका सही उत्तर भी यहाँ पर यही होने वाला है उन्नीस सौ बयासी। तो उन्नीस सौ बयासी में ही खेतरपाल ऑडिटोरियम का निर्माण किया गया था आईएमए में, यह भी आपको याद रखना है। और आईएमए पर डाक टिकट ये भी किया गया था उन्नीस सौ बयासी में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, प्रश्न बन सकता है।
अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, आईएमए के भीतर वॉर मेमोरियल का निर्माण कब किया गया था? जबरदस्त प्रश्न है, आईएमए के भीतर वॉर मेमोरियल का निर्माण कब किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ निन्यानबे में। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, Wadia institute of Himalayan physiology की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में किस स्थान पर हुई? तो उन्नीस सौ अड़सठ में दोस्तों इसकी स्थापना होती है कहाँ? इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली में। दिल्ली से दोस्तों ये देहरादून कब लाया जाता है, इसी संबंधित अगला प्रश्न यहाँ पर आ रहा है। तो याद रखिएगा, Wadia institute of Himalayan geology की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी दिल्ली में। और दिल्ली से दोस्तों देहरादून कब लाया गया, अगला प्रश्न ये देखिए, वाडिया इंस्टीट्यूट को देहरादून कब स्थानांतरित किया गया? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, प्रश्न आ सकता है। तो उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था, तो बिल्कुल मुंहजबानी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, वाडिया इंस्टीट्यूट के संस्थापक कौन थे? तो फिलिप चैटवुड दोस्तों अभी हमने देखा था, ड्रिड्रिच बेंटिच प्रथम वन महानिरीक्षक थे, सेंटोनी मैकडोनल्ड दोस्तों नैनीताल राजभवन से संबंधित थे, ये भी नहीं होगा। तो वाडिया इंस्टीट्यूट दोस्तों देखिए यहाँ पर वाडिया, डीएन वाडिया, तो प्रश्न में ही आपको मिल जाएगा। तो वाडिया इंस्टीट्यूट के संस्थापक कौन थे? तो DN Wadia. Option number B होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, उत्तराखंड विद्युत नियामक आयोग किस जनपद में स्थित है? ये यहाँ पर आपको बताना है। उत्तराखंड विद्युत नियामक आयोग किस जनपद में है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, देहरादून में है। तो बिल्कुल आपको मोहजबानी याद रखना है। अगला प्रश्न है, जबरदस्त प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। आपको यहाँ पर बताना है पिटकुल की स्थापना कब हुई थी? Power transmission corporation of Uttarakhand limited का गठन कब हुआ था? तो ये कहाँ है? देहरादून में है। और इसका गठन कब हुआ था? तो 1 जून 2004 को power transmission corporation of Uttarakhand limited का गठन हुआ था। तो बिल्कुल आपको मोहजबानी याद रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, उत्तराखंड जल संस्थान की स्थापना कब हुई? ये यहाँ पर आपको बताना है। जबरदस्त प्रश्न है। उत्तराखंड जल संस्थान दोस्तों ये देहरादून में है, उत्तराखंड जल संस्थान, और इसका गठन हुआ था 2002 में। तो डेट भी आपको याद रखनी है। तो 26 अगस्त पूछा गया था ये प्रश्न पहले। तो उत्तराखंड जल संस्थान की स्थापना कब होती है? तो 26 अगस्त 2002 को होती है। तो ये आपको याद रखना है, देहरादून में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है, राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड। तो इतना तो किसी को याद नहीं रहता, लेकिन सिडकुल सिडकुल सब लोग कहते हैं। तो राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड बोले तो सिडकुल की स्थापना देहरादून में कब की गई थी? जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, कब की गई थी? तो सन 2002 में की गई थी। सिडकुल का जो मुख्यालय दोस्तों कहाँ है? देहरादून में, याद रखेगा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है, सिडकुल द्वारा कितने औद्योगिक आस्थानों का विकास किया गया, ये यहाँ पर आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा सात, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, एकीकृत औद्योगिक आस्थान फार्मा सिटी सेलाकुई। दोस्तों सेलाकुई कहाँ है आप सभी को पता है, सेलाकुई दोस्तों आपको देखने को मिलेगा देहरादून में। एकीकृत औद्योगिक आस्थान फार्मा सिटी सेलाकुई ये देहरादून में है। अगला प्रश्न है, आईटी पार्क किस जनपद में स्थित है? तो जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है आईटी पार्क किस जनपद में है। दोस्तों ये हो जाएगा देहरादून में है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, जबरदस्त प्रश्न है, सीधे सीधे आपको दिखाई देगा ये प्रश्न। सन 1942 से भारतीय सर्वेक्षण विभाग, पहले दोस्तों इसकी स्थापना सत्रह सौ सड़सठ में हुई थी कोलकाता में, तो आपने कई बार ये परीक्षा में पढ़ा होगा। तो यहाँ पर आपको बताना है कि सन 1742 से भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय किस जनपद में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा देहरादून में, ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, जबरदस्त प्रश्न है, भारतीय सर्वेक्षण विभाग ने भारत में प्रथम डाक टिकट कब जारी किया था? ये यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों, ये हो जाएगा अठारह सौ चौवन में किया था, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न में देहरादून में स्थित संस्थान है। तो भारतीय पेट्रोलियम संस्थान दोस्तों देहरादून में बिल्कुल है। भारतीय खान ब्यूरो ये भी आपको देहरादून में देखने को मिलेगा। उत्तराखंड पशुधन विकास बोर्ड, दोस्तों अगर कोई इस तरह से प्रश्न आए तो उपयुक्त सभी, तो ये तो आप सभी कर ले जाएंगे, लेकिन आए कि इनमें से किस संस्थान का मुख्यालय देहरादून में नहीं है, इस तरह का प्रश्न दोस्तों आपको जरूर से देखने को मिलेगा। तो खैर ये तो सभी देहरादून में, तो ये आपको याद रखना। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न जब आएगा तब आएगा आपके सामने, तो आप उस, आपको प्रश्न सही करना होगा। अगला प्रश्न है, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान किस जनपद में है? तो ये यहाँ पर आपको बताना है किस जनपद में है, तो देहरादून में है। भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, राष्ट्रीय दृष्टिबाधितार्थ संस्थान निम्न में से कहाँ स्थित है? नैनीताल, देहरादून, चंपावत या फिर उत्तरकाशी। तो इसका सही उत्तर हो जाए दोस्तों यहाँ पर हमारा ये कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय दृष्टिबाधितार्थ संस्थान देहरादून, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, देहरादून का वाडिया संस्थान संबंधित है। जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है देहरादून का वाडिया संस्थान संबंधित है, तो दोस्तों ये किससे संबंधित है? तो ये हो जाएगा भूविज्ञान से, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्न में भारतीय रिमोट सेंसिंग संस्थान बोले तो दोस्तों आई I R S का मुख्यालय कहाँ स्थित दोस्तों? ये है देहरादून में। उन्नीस सौ छियासठ में इसकी स्थापना होती है। कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है परीक्षा में, तो याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है wild life institute of India किस जिले में है? ये यहाँ पर आपको बताना है। Wild life institute of India, तो ये आपको देखने को मिलेगा ऑप्शन नंबर बी देहरादून में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। Wild life institute of India ये कहाँ है? देहरादून में। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, ऋषिकेश में स्थित संस्थान है। तो ऋषिकेश में दोस्तों आपको कैलाश निकेतन भी देखने को मिलेगा, हिंदुस्तान एंटीबायोटिक लिमिटेड ये भी ऋषिकेश में ही है, और अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान। एक परीक्षा में यही पूछा गया था कि अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है, तो ऋषिकेश उसका सही उत्तर था, जैसा कि यहाँ पर भी है। तो इस तरह से भी प्रश्न आ सकता है। तो यहाँ पर हो जाएगा उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी। कैलाश निकेतन ऋषिकेश में है, हिंदुस्तान एंटीबायोटिक लिमिटेड ये भी ऋषिकेश में है, और अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ये भी ऋषिकेश में ही है। अगला प्रश्न है, Indian drugs and pharmaceutical limited कहाँ स्थित है दोस्तों? ये कई बार प्रश्न आता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऋषिकेश में है, Indian drugs and pharmaceutical limited. अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान किस जनपद में? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान, ये आपको देखने को मिलेगा देहरादून में। अगला प्रश्न है, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान किस जिले में है? तो ये, ये दोस्तों आपको कहाँ देखने को मिलेगा? देहरादून में ही है। अगला प्रश्न है, वन अनुसंधान संस्थान किस जनपद में? पौड़ी, बागेश्वर, नैनीताल या फिर देहरादून? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा देहरादून में है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, सिडकुल द्वारा स्थापित एकीकृत औद्योगिक आस्थान स्थित है। तो जल्दी से यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है, तो ये कहाँ पर स्थित है? सिडकुल द्वारा स्थापित एकीकृत औद्योगिक आस्थान, तो ये आपको देखने को मिलेगा हरिद्वार में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान। दोस्तों पहले आपको ये याद रखना है कि भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान ये कहाँ स्थित है? रुड़की में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एक प्रश्न यही बनेगा कि कहाँ स्थित है भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान, तब आप बताएंगे रुड़की में है। और यहाँ पर पूछा है कि इसकी स्थापना कब की गई थी, तो ये हो जाएगा 1928 में। बिल्कुल आपको मोहजबानी याद रखना है। अगला प्रश्न है, 1964 में स्थापित बी एच ई एल किस जिले में स्थित है? तो ये हरिद्वार में है, और हरिद्वार में रानीपुर हरिद्वार में बी एच ई एल स्थापना होती है 1964 में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान स्थित है। तो ये यहाँ पर आपको बताना है, राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो ये आपको देखने को मिला रुड़की में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न में से निम्न दिए गए संस्थानों में रुड़की शहर में स्थित संस्थान है। तो रुड़की में दोस्तों आपको केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? रुड़की में। भारतीय सिंचाई अनुसंधान संस्थान कहाँ है? रुड़की में, अभी हमने देखा था। और भूविज्ञान भौतिकी संग्रहालय कहाँ है? रुड़की में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, सितंबर 2001 में रुड़की विश्वविद्यालय को देश का कौन सा आईआईटी का दर्जा दिया गया? तो सितंबर 2001 में दिया गया था, 21 सितंबर 2001 को, तो देश का सातवां आईआईटी का दर्जा दिया गया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर।